हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे MS excel में Advance Filter का use क्या है और हम कैसे करते हैं। तो दोस्तों नमस्कार, मैं Rajneesh Mishra. वीडियो में लास्ट तक बने रहिए जिससे सारी चीज़ें प्रॉपर समझ में आ जाए। तो दोस्तों जैसा कि थोड़ा सा हम बेसिक समझते हैं, जैसा कि आपने देखा है जब हम फिल्टर का use करते हैं excel में तो हमारे पास जो डेटा होता है उसी लिस्ट में एक ड्रॉप डाउन, अ, लिस्ट हमें मिल जाती है, ड्रॉप डाउन एरो मिलता है जहाँ से हम अपने अकॉर्डिंग डेटा को अलग कर लेते हैं। लेकिन जो Advance Filter है, Advance Filter की मदद से हम अपनी एक ही सीट से, एक ही लिस्ट से अलग-अलग क्राइटेरिया का डेटा एक ही बार में हम चाहें तो अलग कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इसको प्रैक्टिकली समझते हैं कि हम किस तरीके से Advance Filter का use करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। तो दोस्तों जैसे आपने पिछले वीडियो में देखा था कि हम फिल्टर का use कैसे करेंगे। सिंपली हम क्या करते हैं, किसी भी सेल या किसी भी फील्ड को हम इस तरीके से एक्टिव करते हैं और इसके बाद हम सिंपली होम मेनू से ये फिल्टर ऑप्शन पर जाते हैं और यहाँ फिल्टर पर क्लिक करते हैं और हमें यहाँ पर ड्रॉप डाउन मिल जाता है दोस्तों। और यहाँ से हम अपने अकॉर्डिंग किसी भी डेटा को चूज कर सकते हैं और यहाँ से हम क्या करते हैं, उस डेटा की रिपोर्ट को फिल्टर कर लेते हैं। तो ये तो बड़ा सिंपल है कि इसी लिस्ट में वो पूरा डेटा शो कर रहा है और हमें वो डेटा फिल्टर होकर हमें दे रहा है। लेकिन अगर सपोज कीजिए कि हमें कुछ इस लिस्ट में से हमें अपने अकॉर्डिंग अलग-अलग क्राइटेरिया डेटा चाहिए, मुझे पचमढ़ी का अलग करना है, पिपरिया का अलग करना है और बनखड़ी का अलग करना है, लेकिन इस सीट में नहीं, अलग-अलग जगह पर हमें चाहिए वो डेटा। उस डेटा को हमें अलग-अलग जगह पर चाहिए, कॉपी करना है या प्रिंट निकालना है, जो कुछ भी करना है। तो इस कंडीशन हम किसका use करेंगे, Advance Filter का use करेंगे। मतलब कि एक ही सीट से, एक ही सेल, एक ही लिस्ट से हमें अलग-अलग कैटेगरी डेटा चाहिए, तो इसके लिए हम किसका use करेंगे, Advance Filter का use करेंगे। तो इसको हम कैसे करेंगे, चलिए दोस्त देखते हैं। सबसे पहले हम इसको फिल्टर को यहाँ से क्लियर करते हैं और इसके बाद हम आपको बताते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों Advance Filter का use करने के लिए आपको सबसे पहले एक क्राइटेरिया रेंज तैयार करना है कि किसके अकॉर्डिंग आपको डेटा को अलग करना है, ठीक। तो जैसे मैंने क्या करना है आपको क्राइटेरिया डिसाइड करने के लिए, सबसे पहले हम ये पूरे फील्ड इस तरीके से सेलेक्ट करेंगे, कॉपी कर लेंगे और इसको हम यहाँ ले जाकर पेस्ट कर देंगे, राइट। अब समझिएगा बात को, हम यहाँ पर क्राइटेरिया लिस्ट तैयार कर रहे हैं। ये हमारी मेन लिस्ट है जिसको हम लिस्ट रेंज बोलेंगे, जहाँ से हमें डेटा को अलग करना है और किसके अकॉर्डिंग डेटा को अलग करना है, ये हमारा क्राइटेरिया रेंज हम यहाँ डिसाइड कर रहे हैं। हमने यहाँ फील्ड कॉपी कर लिया है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ से उस, अ, डेटा को या उस, अ, डिस्ट्रिक्ट या ब्लॉक को या अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ से जिसके अकॉर्डिंग आपको डेटा अलग करना होगा आप यहाँ सिंपली उसको टाइप कर दीजिएगा या फिर कॉपी कर लीजिए। जैसे मुझे यहाँ से रीवा का डेटा अलग करना है सपोज कीजिए, तो मैंने यहाँ से रीवा को कॉपी किया और यहाँ पर मैंने पेस्ट कर दिया, राइट, इस तरीके से। तो ये हमारी मेन लिस्ट हो गई जहाँ से हमें डेटा अलग करना है, और दूसरा हमारा ये क्राइटेरिया रेंज हो गया, इस जगह मुझे डेटा अलग करना है, राइट।
अब हमें क्या करना है, सिंपली डेटा मेनू में जाना है आपको और डेटा मेनू से आपको पहुंच जाना है एडवांस पर, राइट। यहाँ आप Advance Filter पर जैसे क्लिक करेंगे तो आप देखिए यहाँ Advance Filter का आपको एक डायलॉग बॉक्स मिलता है छोटा सा। यहाँ पर हमें सबसे पहले तो ये देखिए यहाँ पर एक्शन और यहाँ पर दो ऑप्शन मिलते हैं हमें। पहला ऑप्शन मिलता है filter the list in place, मतलब कि हमें इसी लिस्ट में डेटा अलग करना है, यहीं पर देखना है उस डेटा को, या फिर हमें जो डेटा मैं ये अलग करना चाह रहा हूँ इसको किसी अलग लोकेशन पर देखना है। तो हम यहाँ से चलिए करते हैं कॉपी टू अनदर लोकेशन और इसके बाद हमें यहाँ पर ऑप्शन मिलता है लिस्ट रेंज। यहाँ पर बेसिकली वो लिस्ट है जहाँ से हमें डेटा को अलग करना, बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ सेलेक्ट कर लेता है। अगर नहीं है या हमें थोड़ा डाउट है कि पूरा एरिया सेलेक्ट है कि नहीं तो इसको डिलीट करिएगा और सिंपली पूरे डेटा को यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा आप। ये है आपकी वो लिस्ट जहाँ से आपको डेटा को फिल्टर करना है, राइट। दूसरा ये ऑप्शन मिलता है आपको क्राइटेरिया रेंज का। तो क्राइटेरिया रेंज में आपको क्या रखना है, क्राइटेरिया रेंज में आपको वो क्राइटेरिया रेंज सेलेक्ट करना है ये जिसके कारण आपको डेटा को अलग करना है। तो ये हमने क्राइटेरिया रेंज सेलेक्ट लिया। दोस्तों इसको प्रॉपर समझिएगा, ठीक है। ये हमारी लिस्ट रेंज है जहां से हमें डेटा को अलग करना है और ये हमारी क्राइटेरिया रेंज है जिसके अकॉर्डिंग हमें डेटा को अलग करना है, राइट। और इसके बाद सिंपली हम कॉपी टू में जाएंगे और यहाँ पर जिस जगह पे मुझे यहाँ से डेटा को अलग करना है ये वाला, वहाँ पर हम सिंपली क्लिक कर देंगे। आप कहीं भी क्लिक कर सकते हैं पूरे सीट में, ठीक है। और इसके बाद हम क्या करेंगे, ओके करेंगे। तो देखिए दोस्तों जैसे ओके किया आपने और यहाँ पर आपको रीवा का पूरा डेटा यहाँ पर फिल्टर करके दे दिया आपको। ये हमारी ओरिजिनल सीट हमारी वैसी की वैसी है और ये हमारे रीवा का पूरा डेटा यहाँ पर अलग हो चुका है। चलिए एक बार और इसको समझते हैं। इसको हम वापस डिलीट करते हैं और नहीं भी करते हैं तो भी हम एक बार और देखते हैं। यहाँ पर मुझे वापस वही वही यहाँ मैं रीवा को हटाता हूँ और मुझे यहाँ पर डेटा चाहिए इंदौर का, राइट। ये तो रीवा का निकला है। अब मैंने यहाँ पर सिंपली टाइप, हम यहाँ टाइप भी कर सकते हैं और हम यहाँ से कॉपी भी कर सकते हैं। मैंने इसको कॉपी किया है और यहाँ पर मैंने पेस्ट किया, राइट। अब देखिए हमें अभी मैंने रीवा का डेटा तो अलग कर लिया, मुझे इंदौर का भी डेटा अलग करना है। लिस्ट हमारे पास वही है। अब सिंपली हम वापस फिर से जाएंगे वहीं पर डेटा मेनू से Advance Filter पर और यहाँ पर मैं कॉपी टू अनदर लोकेशन क्लिक करूँगा। यहाँ से आपको वापस वही लिस्ट सेलेक्ट कर लेना। बाकी हालांकि मेरी लिस्ट सेलेक्ट है लेकिन हमें संतुष्टि के लिए हम फिर से इसको पूरा इस तरीके से सेलेक्ट कर लेंगे, राइट। पूरे अपने डेटा को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको क्राइटेरिया रेंज बनाना है, इसको डिलीट करना है, आपको क्राइटेरिया रेंज फिर से सेलेक्ट करना है और इसके बाद आपको कॉपी टू अनदर लोकेशन पे इसको यहाँ से हटाना है और मुझे यहाँ पर चाहिए इंदौर का डेटा, तो मैंने यहाँ पर क्लिक किया और जैसे हम ओके करेंगे तो ये देखिए हमारा रीवा का डेटा और ये हमारा इंदौर का डेटा। तो दोस्तों इस तरीके से हम एक ही सीट में से अलग-अलग क्राइटेरिया का अलग-अलग जगह का डेटा हम अलग-अलग टाइप के डेटा हम यहाँ से अलग कर सकते हैं।
तो दोस्तों आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको Advance Filter प्रॉपर समझ में आया होगा। इसी तरीके से नए वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों, और वीडियोस को लाइक शेयर जरूर करें। मिलते हैं नए वीडियो में नए ट्रिक के साथ।